दोस्तों इस practice set का पहला सवाल है सी किम के ने मुक्षय मंतरी कौन है से अंसर क्या होगा बताए कमन बक्स में अफसर A होगा या B होगा या C होगा या D होगा बस इतना ही आपको बताना है पर 40 question में से minimum 30 question का से अंसर देना है दोस्तों इसका से अंसर होगा अपसन C प्रेम सिंग तमाग अपसन C इसका से अंसर होगा तो चलिए बढ़ते हैं next सवाल क्यों next सवाल है दोस्तों ये भी काफी महतपमन सवाल है महस मागा उंकर 21 खेल से समन दीथ है बताए बैडमिंटर्ण, स्क्वाष, चेस, टैनिस से अंसर होगा दोस्तों अपसन B ओके इसका स्क्वाष खेल से समन दीथ है और दोस्तों ये भी जान लेजिए महस मागा उंकर ये भारत के एक थैमस स्क्वाष प्लेयर है अभी हाली में इन्होंने सेकी स्वी ओपन टाइटेल जो स्क्वाष गेम का एक टैटेल है इन्होंने अभी जीता है इसलिए एक काफी महता पूर्ण है ये एक स्क्वाष प्लेयर है बढ़ते हैं नेक्स वाल क्यों नेक्स वाल है दोस्तों चागोस आर्की पेलागो ओके ये किस महासागर में स्तीत है यानि चागोस दीब सम्हों इन निमलिखित में से किस महासागर में स्तीत है C अंसर होगा दोस्तों ओकोस दी हिंद महा सागर यानि इंडिया नासन आक्स अप्साटी इसका C अंसर होगा बढ़ते हैं नेक्स सब्लकियो दो सब्सलन तो स्वाब है काफी महतापूर्ण है option A, इसका C answer हो जाएगा भलो दिमिर जिलन्सकी इक्रेन के ने राष्टर पती है दोस्तों नेक्स सवाल है UNESCO के chairman यानि director general कौन है C answer क्या होगा बताएग दोस्तों UNESCO का full form क्या होता है जाने लिजे United Nations Educational Scientific and Cultural Organization और दोस्तों इसका headquarter कहाँ पर है France में है फ्रांस का Paris में है बताएगा इसका director general कौन है C answer हो दोस्तों option D औरे ओजोले option D इसका C answer होगा पड़ते हैं next सवाल क्यों दोस्तों next सवाल है OPEC में कितने देश सामील है यानि इसके कितने member country है बताएगे C answer क्या होगा दोस्तों OPEC का full form होता है Organization of Petroleum Exporting Countries इसमें कितने country हैं बताएगे C answer होगा दोस्तों option D इसमें 14 country है option D इसका C answer होगा पर दोस्तों इसका headquarter कहाँ पर है पुछाया आता है दोस्तों इसका headquarter है Australia का भियाना में Australia का भियाना में स्थीत है और दोस्तों इसका official language है English और दोस्तों इसके secretary general कौन है दोस्तों इसके secretary general है मोहमत बारकिंडो मोहमत बारकिंडो इसके secretary general है यानि ओपेट के बढ़ते हैं next सवाल क्यों next सवाल है दोस्तों Odisha का राष्ट्रिया full क्या है इस तरह के सवाल खास करके NTPC ये किशा में जाए दर पुछे आते हैं किस राज्या का क्या राष्ट्रिया full है से अंसर होगा दोस्तों ओसो का option B इसका से अंसर होगा Odisha का राष्ट्रिया full क्या है ओसो का option B से अंसर है इसका बढ़ते हैं Nejस सवाल क्यों Next सवाल है Philippines के currency क्या है ओके इसका मुद्रा का नाम क्या है Philippines का Say answer होगा option A option A इसका say answer होगा बढ़ते हैं Nejस सवाल क्यों Next सवाल दोस्तों कापन आसान सवाल है भारत एक खोच इस पुस्तक के लेखा कोन है इस पुस्तक के लेका कुन है से अंसर होगा दोस्तों जवालल नहरू अपसन डी इसका से अंसर है नेक्स वाले कोनार्क सुर्य मंदिर ये कहां स्तीत है कोनार्क सुर्य मंदिर ये कहां स्तीत है से अंसर होगा दोस्तों अपसन ए ओके ओडिशा में श्ती थे कोनार का सुर्य मंदिर बढ़ते नेक्स वाल क्यों नेक्स वाले दोस्तों बान्धों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा बान्धों को यानि ड्याम को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा से अंसर हो जाएगा अपसन D पंडित जवालाल नहरू अपसंडी इसका से अंसर होगा बढ़ते हैं नेक्स वाल क्यों नेक्स वाले दोस्तों बर्स 2020 में ओलम्पिक खेलों का मेज़वानी कौन सा देश करेगा बताएं 2020 में ओलम्पिक खेलों का मेज़वानी कौन सा देश करेगा से अंसर होगा दोस्तों, अपसन ए, जापान, ओके जापान का टोक्यो में अलम्पिक खेल होने वाला है 2020 में, बढ़ते हैं नेक्स वाल क्यों नेच्क्स वाले रिजम तामिल नाडु का जली का टूखैल यह किससे समन्दीध है? से अंसर होगा दोस्तों बेलों की लड़ाई यानि अपसं सी इसका से अंसर होगा. नैक्स वाले रिजम योखे जनीक पैरा मोसियंग यह किसके द्वारा प्रजनन करता है? इसका जो reproduction इसके द्वारा होता है C answer होगा दोस्तों binary vision यानि option A द्विक खंडन इसका C answer हो जाएगा option A बढ़ते हैं next सवाल क्यों तो next सवाल है इस बार का RPF tradesman exam में पुछा गया था Olympic धोज यानि Olympic plaque का चोड़ाई और लंबाई का अनुपाद क्या है इसका width और length का ratio क्या है C answer होगा दोस्तों option A 2 is to 3 option A इसका C answer होगा इसको ठीक से रट करके रखें exam में बार-बार पुछा आता है बढ़ते हैं next सवाल क्यों दोस्तों next सवाल है 2019 का global teacher price किसको मिला है global teacher price 2019 से किसे सम्मानित क्या गया है option A option A Peter Tabichi option A इसका C answer होगा दोस्तों किस देश से विलंस करते हैं एक Kenya के इसके विलंस करते हैं एक Kenya के इगनागरीक है बढ़ते हैं next सवाल क्यों एक काथी आसान सवाल है भारत रतना पुरसकार 2019 से किसे समानित क्या गया है 2019 का भारत रतना पुरसकार किसे किसे मिला है याद रखिए दोस्तों एक तीनों से आंसर हो जाएगा भूपेन हजारी का प्रोनम मुखार जी नाना जी देश मुख एक तीनों नाम को ठीक से याद रखिए इन तिनों को 2019 का भारत रतनपुरसकर से सम्मानित किया गया है बढ़ते नेक्स वाल कियो नेक्स वाल कियो खेलो इंडिया यूद गेम्स 2019 किस सहर में खेला गया बताए खेलो इंडिया यूद गेम्स 2019 ये किस सहर में खेला गया आप आप देख सकते हैं लोगों में यह पूने सहर जो कि महराष्टर में सी थी थे खेला गया यानि अप्सन डी इसका सियांसर हो जाएगा ओके अप्सन डी सियांसर है बढ़ते हैं नेक्स वाल की नेक्स वाल है ड्रिबल सब्द ओके यह किस खेल से समंदी थे बताई यह जो ड्रिबल सब्द है यह किस खेल का एक सब्द है सियांसर हो जोगा दोस्तों अप्सन बी बास्केटबल अप्सन बी इसका सियांसर हो जोगा यह बास्केटबल खेल से समंदी थे बढ़ते हैं नेक्स वाल कीओ नेक्सटसे दोस्तों इनमें से किसको क्विक सिल्भर कहा जाता है? से अंसर होगा दोस्तों, option B, mercury यानि पारा को क्विक सिल्भर कहा जाता है option B, इसका से अंसर होगा नेक्सटसों, बंगलादेश के साथ कितने भार्तिय राजिय अपनी सिमाएं साजा करते हैं? बताइए, how many Indian states share their borders with Bangladesh? C answer हो गा दोस्तों, 5, option D is का C answer हो जाएगा, मुझे comment box में बताइए, इस 5 राजियों का नाम क्या है? Okay, comment box में बताइए, चले, बढ़ते हैं next question, Next दोस्तों, पहला भारत्य परिशत अधिनियम कब पारित क्या गया था? बताइए, पहला भारत्य परिशत अधिनियम कब पारित क्या गया था? यहनि, the first Indian Council Act was passed in which year? C answer हो गा, option C, 1861, okay, option C इसका C answer हो गा, बढ़ते हैं next वाल क्यों? Next वाल जोस्तों, लसुंग फेस्टिवाल एक किस राजियों में मनाय जाता है? लसुंग फेस्टिवाल एक किस राजियों में मनाय जाता है? C answer हो गा, option A, सिकिम है, okay, option A इसका C answer होगा, okay, सिकिम है Next वाल जोस्तों, वार एंड पीस इस पुस्तक के लेखक कौन है? Okay, वार एंड पीस इस पुस्तक के लेखक कौन है? C answer होगा, option C, Leo Tolstoy Option C, इसका say answer होगा, वार एंड पीस पुस्तक के लेखक है, Leo Tolstoy बढ़ता है next वाल कियो Next वाल जोस्तों, इमलिखित में से कोन सा भारत का सास्तिर्य नूर्तिय नहीं है? इन में से कोन सा भारत का सास्तिर्य नूर्तिय नहीं है? C answer होगा, दोस्तों, option A, भांगड़ा Okay, option A, इसका say answer होगा Okay, बढ़ता है next वाल कियो Next वाल कियो Next वाल कियो Next वाल कियो जलबायो के संदर्प में ITCZ का full form क्या है? बताए, ITCZ का full form क्या है? Say answer होगा, intertropical convergence zone Okay, intertropical convergence zone इसका say answer होगा Option D, say answer है बढ़ता है next सवाल कियो जोस्तों, next सवाल है निमलिखित में से कौन सा सहर पल्लवों का राजधानी था? Okay, capital अब पल्लावस कौन सा था? बताए, history से सवाल है Say answer होगा, option C, कांची Okay, कांची पल्लवों का राजधानी था Okay, option C, इसका say answer होगा बढ़ता है next सवाल कियो Next सवाल है जोस्तों, 1977 में भारतिया जन्संग Okay, B, J, S का स्तापना निमलिखित में से किस ने किया? बताए, say answer क्या होगा? Say answer होगा, जोस्तों, option D, श्याम प्रसात मुखर जी Option D, इसका say answer होगा Okay, बढ़ता है next सवाल कियो Next सवाल जोस्तों, निमलिखित में से कौन सी मिट्टी भारत के उत्तरी मेदानों में पाई जाती है? Say answer है, option D, जो लोड जमीन, option D, इसका say answer होगा बढ़ता है next सवाल कियो Next सवाल जोस्तों, सैंड स्टोन, निमलिखित में से किसका एक उधारन है? Okay, सैंड स्टोन, निमलिखित में से किसका एक उधारन है? Say answer है, इसका तलचटी पत्थर, option C, इसका say answer है एस सवाल जोस्तों, इस पर की group D, LP exam में पुछा गया था Next सवाल जोस्तों, malaria रोक और काला आजार रोक, ये किस से होता है? Okay, ए दोनों रोक किस से होते हैं? Kids Right Index में भारत का र्यांक क्या है? 2019 का Kids Right Index में भारत का र्यांक क्या है? Say answer है, इसका option C, 117, option C, इसका say answer होगा Next सवाल जोस्तों, 2019 का सुधिर मन कब बेडमिन्टन टूर्णामेंट में किस टीम ने जीता है? बताई, 2019 का सुधिर मन कब बेडमिंटन टून्डामेंट में किस टीम ने जीता है C अनसर होगा, अफशन D, चाइना अफशन D इसका C अनसर है ये सवाल है करेन एफैर से, 2019 का डाइलान थोमास पुरसकार किस ने जीता बताई, C अनसर क्या होगा तोसने इसका C अनसर होगा, अफशन C, ओके नाम को ठीक से याद रखिए नाम है गाई गुना रत्ने, अफशन C इसका से अनसर होगा तोसने नेक्स सवाल है, 2019 का डाक्टर ली जंग उक प्राइच किस ने जीता बताई, ये काफी महत्तपुन सवाल है आवाट से ज्यादातर सवाल पुछिया आते हैं, NTPC एक्जाम में करेने भरगा से अनसर होगा दोस्तों, अफशन B बलराम भरगप, अफशन B, इसका से अनसर होगा इनको अभी हाली में, 2019 का डाक्टर ली जंग उक प्राइच मिला है ओके दोस्तों, यह इसलिए महत्तपुन है क्योंकि यह हमारे भारत से विलांस करते हैं ओके, बरते नेक्स सवाल कियो